गाइस, स्वागत है आप सबका आज की वीडियो में। तो आज की वीडियो में हम देखेंगे कि अंतर्मुखी को इंग्लिश में क्या कहते हैं। तो जो वर्ड अंतर्मुखी होता है उसे हम इंग्लिश में बोलेंगे इंट्रोवर्ट या इंट्रोस्पेक्टिव। इसके एग्जाम्पल हैं, उसकी अंतर्मुखी प्रवृत्ति के कारण उसके कुछ अच्छे मित्र हैं। He has some good friend due to his introverted nature. मतलब एक ऐसे इंसान जो सबके साथ घुल मिल ना पाए, काफ़ी इंट्रोवर्ट रहे, मतलब खुद में ही ज़्यादा रहे, उसे हम अंतर्मुखी कहते हैं।